kundli tv के सभी दर्शकों को मेरा यानी गुरमीत बेदी का नमस्कार। वर्ष 2022 में शनिदेव के राशि परिवर्तन की स्पेशल सीरीज में kundli tv के सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। 12 राशियों के स्पेशल सीरीज यानी एपिसोड में आपको आज वृश्चिक राशि पर शनिदेव के प्रभाव के बारे में बताया जाएगा। मैं kundli tv के दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि शनिदेव इस साल यानी साल 2022 में दो बार अपना राशि परिवर्तन करने जा रहे हैं। शनिदेव हर अढ़ाई साल के बाद अपनी राशि बदलते हैं और ज्योतिष चक्र की सभी 12 राशियों के भ्रमण में उन्हें 30 साल लगते हैं, यानी एक राशि में अपना सफर पूरा करने के बाद शनिदेव को उसी राशि में वापस आने में 30 साल का समय लगता है। शनिदेव 29 अप्रैल 2022 को सुबह सात बजकर बावन मिनट पर मकर राशि से निकल करके कुंभ राशि में प्रवेश करेंगे। शनि 30 साल के बाद कुंभ राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं और उनके कुंभ राशि में प्रवेश करते ही मकर राशि वालों पर शनि की साढ़े सती का आखिरी चरण और कुंभ राशि वालों पर शनि की साढ़े सती का सेकंड फेज यानी दूसरा चरण शुरू हो जाएगा। वहीं मीन राशि वालों पर इसका पहला फेज शुरू होगा। धनु राशि वालों की शनि की साढ़े सती से मुक्ति मिल जाएगी। इस दौरान कर्क और वृश्चिक राशि के लोग जो हैं वो शनि की ढैया की चपेट में आएंगे, तो मिथुन और तुला राशि वाले इससे मुक्त हो जाएंगे। मैं यहाँ पर kundli tv के दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि शनि साढ़े सती के तीन चरण होते हैं, जिनमें पहले चरण में शनि शारीरिक और आर्थिक कष्ट देते हैं। दूसरे चरण में शारीरिक, आर्थिक के साथ साथ मानसिक कष्टों का सामना भी करना पड़ता है। वहीं तीसरे चरण में शनि अपनी गलती सुधारने का मौका देते हैं। इस चरण में शनि व्यक्ति को सही मार्ग पर आने के लिए प्रेरित भी करते हैं। 29 अप्रैल 2022 को शनिदेव कुंभ राशि में आने के बाद सभी 12 राशियों को प्रभावित करेंगे। इस बार विलक्षण संयोग भी बन रहा है कि 29 अप्रैल को मकर राशि से कुंभ राशि में जाने के अढ़ाई महीने बाद 12 जुलाई 2022 को सुबह दस बजकर सैंतालीस मिनट पर फिर से उल्टी गति चलते हुए यानी वक्री अवस्था में शनिदेव फिर से मकर राशि में आ जाएंगे और 17 जनवरी 2023 तक मकर राशि में रहने के बाद फिर से कुंभ राशि में आएंगे। इस तरह वर्ष 2022 में पहले 29 अप्रैल और फिर 12 जुलाई को शनि का जो दो बार राशि परिवर्तन होगा उसका 12 राशियों पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इस बारे इस सीरीज में आपको बताया जा रहा है। इस सीरीज की शुरुआत हमने मेष राशि से की थी और आज वृश्चिक राशि के बारे में बात की जाएगी। लेकिन वृश्चिक राशि पर शनि के प्रभाव के बारे में विस्तार से बताने से पहले मैं kundli tv के दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि हमारे ज्योतिष में और हमारे नवग्रहों में शनिदेव को एक प्रमुख स्थान हासिल है। इन्हें न्याय का देवता और कर्मों का कारक माना गया है। ऐसा माना जाता है कि शनिदेव जिस पर मेहरबान हो जाए उसे रंक से राजा बना देते हैं और जिन पर उनकी क्रूर दृष्टि पड़ जाती है उस व्यक्ति की मुसीबतें बढ़ जाती हैं। ऐसा भी माना जाता है कि हमारे इसी जीवन में शनिदेव हमारे कर्मों के मुताबिक हमें अच्छे और बुरे फल प्रदान करते हैं। जन्म कुंडली में शनि की शुभ स्थिति जहां लाभ प्रदान करती है, वहीं अशुभ स्थिति जीवन में कई बार दिक्कत, परेशानी और आर्थिक संकट का कारण भी बनती है और यही वजह है कि शनिदेव को हर कोई प्रसन्न रखना चाहता है और हर कोई शनिदेव की कृपा पाने को ललायत रहता है। शनिदेव नाराज होने पर धन में कमी लाते हैं, जॉब और बिजनेस में दिक्कत पैदा करते हैं, यहाँ तक कि कई बार जॉब से भी हाथ धोना पड़ता है। इस दौरान रोग भी घेर लेते हैं, जमा पूंजी नष्ट होने लगती है, मैरिड लाइफ में भी थोड़ी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, कर्ज बढ़ता जाता है। शनिदेव अपनी साढ़े सती, अपनी ढैया, अपनी महादशा, अपनी अंतरदशा में सबसे ज्यादा प्रभावित करते हैं। वैदिक ज्योतिष में शनिदेव को बड़ी धीमी गति से यानी शनि शनि चलने वाला ग्रह माना गया है और ये एक राशि में अढ़ाई साल तक रहते हैं। यही वजह है कि शनि का प्रभाव व्यक्ति पर देर तक रहता है। आज की इस पोस्ट में मैं kundli tv के दर्शकों को यह बताना चाहूंगा कि 29 अप्रैल 2022 को जब शनिदेव अपना राशि परिवर्तन करेंगे तो वृश्चिक राशि वालों के लिए उनका राशि परिवर्तन कैसा रहेगा, वृश्चिक राशि वाले क्या खोएंगे, क्या पाएंगे, उनके जीवन में कहाँ अच्छा रहेगा, कहाँ दिक्कत रहेगी, शनिदेव वृश्चिक राशि वालों को कैसे फल प्रदान करेंगे और कहां पर वृश्चिक राशि वालों को थोड़ा अलर्ट रहना होगा। मैं kundli tv के दर्शकों को बताना चाहूंगा कि इस साल की शुरुआत से वृश्चिक राशि वालों के लिए शनिदेव थर्ड हाउस में, तीसरे भाव में गोचर कर रहे हैं। तीसरा भाव भाई बहन और पराक्रम स्थान कहलाता है। शनि तीसरे स्थान पर गोचर करते हुए हमारी कुंडली के पांचवें, नौवें और बारहवें भाव को देखते हैं। पांचवां भाव विद्या, बुद्धि व संतान भाव है। जो नाइन्थ हाउस है वो हमारा भाग्य स्थान होता है और जो बारहवां स्थान है वो विदेश यात्रा, शैया सुख, लाभ हानि और हॉस्पिटलाइजेशन का भाव होता है। 29 अप्रैल तक जब शनिदेव तीसरे भाव में गोचर करेंगे तो यह समय आपको कठिन परिश्रम के लिए बहुत अधिक सक्रिय बनाएगा। इस दौरान आपके साहस, सामर्थ्य और पराक्रम में वृद्धि होने के योग हैं, लेकिन आप थोड़ा एग्रेसिव भी रहेंगे, यानी आपकी नेचर थोड़ी गुस्सैल रहेगी। आप जो एडवेंचर गेम है, साहसिक और जो एडवेंचर की खेलें होती हैं जिन्हें हम साहसिक खेलें कहते हैं, उनकी तरफ भी आप प्रेरित होंगे। इसके साथ ही आप अपनी शारीरिक फिटनेस की तरफ भी ध्यान देंगे। 29 अप्रैल 2022 को शनिदेव आपकी कुंडली के फोर्थ हाउस में, चौथे भाव में आ जाएंगे और आपको शनि की ढैया स्टार्ट हो जाएगी और अढ़ाई महीने तक यानी 12 जुलाई तक आप शनि की ढैया के प्रभाव में रहेंगे। शनि जब आपके चौथे भाव में प्रवेश करेंगे तो उनकी दृष्टि आपकी कुंडली के छठे भाव, दसवें भाव और पहले भाव पर पड़ेगी। जो कुंडली का छठा भाव है यह रोग, शत्रु और पीड़ा का विभाग होता है। दसवां भाव जो होता है ये कर्म स्थान होता है, राज दरबार होता है, पिता का भाव होता है। जबकि पहला भाव जो है वो हमारी नेचर का, हमारी मेंटेलिटी का, हमारी पर्सनैलिटी का भाव होता है।
शनि के फोर्थ हाउस में गोचर के दौरान विद्यार्थियों की पढ़ाई में थोड़ी कंसंट्रेशन टूट सकती है, बिजनेस में भी थोड़ा ठहराव आ सकता है, लेकिन जो लोग अस्वस्थ चल रहे हैं उन्हें स्वास्थ्य लाभ भी होगा, शत्रुओं पर विजय हासिल होगी, परंतु पिता की सेहत प्रभावित हो सकती है जिससे आप चिंतित रहेंगे। 12 जुलाई के बाद फिर से शनि वक्री अवस्था में आपकी पिछली राशि में लौट आएंगे तो वे आपके तीसरे भाव में फिर से गोचर करेंगे। इस अवधि में आपके अपने छोटे भाई बहनों के साथ बहुत अच्छे संबंध रहेंगे। आपके हर प्रयास में भाई बहन आपका पूरा सहयोग करेंगे। आपके प्रभाव में वृद्धि होगी, आपका यश और मान बढ़ेगा। आपके कुछ ऐसे अटके हुए काम भी बनते चले जाएंगे जिन्हें लेकर के आप थोड़ा चिंतित थे, थोड़ा आशंकित थे। मैं उपाय बताना चाहूंगा कि हर शनिवार को शाम के समय काले कुत्ते को दूध और रोटी खिलाएं, गरीबों को अनाज, काला कंबल आदि का दान कर सकते हैं, कुष्ठ रोगियों की सेवा करें। ऐसा करने से शनिदेव की कृपा आपको हासिल होगी। तो आज की पोस्ट में बस इतना ही। मैं गुरमीत बेदी।